हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं राज यादव और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों यहां पर इस वीडियो में देखेंगे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी ने शिक्षकों की कमी के बारे में क्या कहा और साथ ही उन्होंने ये कहा कि शिक्षकों की कमी मैं नहीं होने दूंगा, इस प्रकार की बातें कही। किस मौके पर कही और किस परिप्रेक्ष्य में कही, इसके बारे में आगे इस वीडियो में जो है डिटेल से चर्चा करेंगे। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। इस चैनल पर आपको वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट देखने को मिलते रहते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय जी ने क्या कहा है। अपने फेसबुक हैंडल पर उन्होंने ये पोस्ट किया है कि शिक्षा के मंदिरों में नहीं आएगी शिक्षकों की कमी। ठीक है, शिक्षकों के बारे में उन्होंने ये पोस्ट लिखा है कि शिक्षकों के मंदिरों में शिक्षकों की कमी नहीं आएगी। माँ के बाद शिक्षा और संस्कारों का पाठ कहीं सीखने को मिलता है तो वो हमारे विद्यालय हैं। तो इस प्रकार से विद्यालयी शिक्षकों के बारे में उन्होंने ये बात कही है कि कभी मैं कमी नहीं आने दूंगा। साथ ही उन्होंने ये भी लिखा है कि सक्षम भविष्य बनाने के लिए डबल इंजन की सरकार कटिबद्ध है, यानी कि केंद्र में भी वही सरकार है और साथ ही जो है छत्तीसगढ़ में भी सरकार बनी है अभी नहीं। जैसे ही आज मुझे जानकारी मिली कि जशपुर जिले की बगीचा ब्लॉक के रायकेरा गांव में हाई स्कूल में छः शिक्षकों की कमी है, वहां बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है, तो तुरंत स्कूल में छः शिक्षकों को संलग्न कराते हुए सतत अध्यापन कार्य पूरा कराने के जो है आदेश दिए हैं। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फोकटपारा प्राथमिक शाला में एक शिक्षक, दुलदुला ब्लॉक में करडेगा स्कूल में शिक्षकों को पदस्थ किया ताकि बच्चों की पढ़ाई प्रभावित न हो। साथ ही उन्होंने ये भी लिखा कि मेरे बच्चों खूब लगा मन लगाकर पढ़ाई करो, माता पिता का नाम रोशन करो, आपकी पढ़ाई में शिक्षकों की कमी नहीं होने दूंगा। ठीक है, उन्होंने ये तो कहा आपकी पढ़ाई में शिक्षकों की कमी नहीं होने दूंगा, तो शिक्षकों की जो आपूर्ति है उसको पूरा करने के जो है रास्ते में क्या कदम उठाए जा रहे हैं और क्या कदम आगे उठाए जाएंगे, ये आगे देखने वाली बात होगी। ये कहना अपने आप में एक बड़ी बात है कि शिक्षकों की कमी नहीं होने दूंगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि शिक्षकों के भर्ती की मांग, शिक्षक भर्ती की मांग लगातार जो है तूल पकड़ते जा रही है और लगातार से जो है संगठनों के द्वारा मांग किया जाता रहा है। कला संकाय जो बी एड डी एड संघ है उनके द्वारा लगातार ज्ञापन दिया जा रहा है, जो सत्तावन हज़ार पदों की भर्ती की मांग लगातार की जा रही है। ठीक है, ये ये जो है एक, एक तरह से बार बार सरकार की तरफ से ये कहा तो जा रहा है कि शिक्षकों की कमी को पूरा किया जाएगा, लेकिन इसके तरफ क्या कदम जो है निकट भविष्य में उठाए जाएंगे ये आगे देखने वाली बात होगी। ठीक है, लगातार मांग की जा रही है और ऐसा भी कहा जा रहा है कि इकट्ठे जो है जो पूरे रिक्त पद हैं, जो सत्तावन हज़ार रिक्त पद हैं शिक्षकों की, उसको एक साथ न भर करके प्रति वर्ष जो है शिक्षकों की भर्तियां की जाएं। ठीक है, ये, ये जो है बेनिफिशियल होगा जो बेरोजगार अभ्यर्थी बी एड डी एड करने वाले हैं उनके लिए। ठीक है, तो आगे ये देखेंगे कि जो सरकार है वो क्या कदम उठा रही है शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए। जो पुरानी भर्ती बची हुई है वर्ग तीन वर्ग दो की जो जो खाली पोस्ट बचे हुए हैं उनको भरने के लिए कितनी जल्दी जो है नोटिस जारी किया जाता है कि उनका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है कब तक उन, उनका किया जाता है, ये आगे देखेंगे। आगे के अपडेट के लिए बने रहिएगा चैनल पर, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करके शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।